Hollywood Silver Screen presenting The School for Good and Evil कहाने की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि काफी सालों पहले दो शक्तिशाली भाई रफेल और रियान ने मिलकर परियों की दुनिया में एक ऐसा स्कूल बनाया था जिसमें एक तरफ तो बुराई रहती थी और दूसरी तरफ अच्छाई जिससे अच्छाई और फाइट होने लगती है एक तरफ रियान की अच्छाई की शक्ति होती है जबकि दूसरी और रफेल की बुराई की ताकत रफेल अपने खूनी जादू से रियान पर हमला करता है जबकि खूनी जादू को इस्तिमाल करना मना होता है मगर वो फिर भी खूनी जादू से लगा जिसमें वो रानी बनी होती है मगर उसकी मॉम उसको उठा दीती है वो अपने घरवालों से बहुत परिशान है वो इस ताउन से मिनफरत करती है जिस वजह से वो यहां से जाना चाती है अब उधर जंगलों में बने एक घर में हम एगता नाम की एक लड़की को देखते है जो कि अपनी मॉम के साथ यहां पर रहती है उसकी मॉम और वो दोनों एक विच है जिस वजह से इस ताउन के लोग एगता का काफी मजाक उडाते है और उसको विच कहकर चड़ाते है एक दूसरे से इतने अलग होने के बाद भी एगता और सोफी एक दूसरे के अच्छे दोस्त होते हैं इसके बाद ये दोनों एक बुक स्टोर में जाते हैं जहां एगता हॉरर बुक लेती है और सोफी को एक परियोग के किताब मिलती है जिस पर SGE लिखा होता है जिसका मतलब है School for Good and Evil बुक्स्टोर वाली लेडी उन दोनों को बताती है कि ये बुक इसी स्कूल से आई है लेकिन इस स्कूल के बारे में किसी को नहीं पता एक हजार बच्चों में से किसी एक को उस स्कूल में जाने के लिए चुना जाता है कुछ साल पहले की बात है गवैल्डन की एक लड़की को एक शैतान आकर ले गया था जिसके बाद उसका किसी को बता नहीं चला कि वो कहां गई ये सब सुनकर सोफी गुड स्कूल में जाने के लिए उत्सुक हो जाती है और वो अपने विश एक पेपर पर लिखकर उसको इच्छा पूरी करने वाले ट्रीपर लगा देती है हाला कि एगता नहीं चाहती थी कि वो उसको छोड़ कर जाए वही अब रात को सोफी ये सोचकर उस त्री के पास जंगल में आ जाती है कि शायद मुझे भी वो शैतान आके उस लड़की की तरह ले जाएगा लेकिन तब ही वहाँ पर एगता आ जाती है और इससे पहले कि वो कुछ बात करते तब ही वहाँ पर अचानक से आस्मान लाल हो जाता है और एक काले धुए से बना हुआ शैतान सोफी को खीच कर ले जाता है एगता भी उसको पकड़ लेती है लेकिन जैसे ही वो शैतान उनको छोड़ता है तब ही वहाँ पर एक बहुत बड़ा लकड़ी से बना पकशी आ जाता है जो उन दोनों को पकड़ कर अपने साथ ले जाता है स्कूल पहुँचकर वो पकशी सोफी को इविल और एगता को गुड स्कूल में छोड़ देता है लेकिन सोफी हमेशा से अच्छे स्कूल में जाना चाती थी और एगता एक विच है तो उसको इविल स्कूल में होना चाहिए था लेकिन उस पकशी ने इसका बिलकुल उल्टा किया Sophie Evil School की टीचर लेसो से कहती है कि मुझे तो गुड स्कूल में जाना था शायद मैं गलती से यहाँ पर आ गई जिस पर लेसो कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि हमारा पक्षी कभी भी गलती नहीं करता है और तुम्हारा नाम तो इसी स्कूल में लिखा हुआ है ये सुनकर सोफी को गुस्सा आजाता है वहीं दूसरी और एगता अपने टीचर डोवी से कहती है कि सोफी को तो यहाँ पर होना चाहिए था शायद वो गलती से दूसरे स्कूल में पहुँच गई है मुझे उससे मिले जाना हुगा जिस पर डोवी भी उसको वही कहती है जो टीचर लेजो ने कहा था कि पक्षी कभी गलती नहीं करता कुछ दिनों बाद न्यू स्टुडेंट्स के वेलकम के लिए दोनों स्कूल्स के टीचर्स और सभी बच्चे एक जगा पर एखटा होते हैं जहां सभी बच्चों ने अपनी अपने पफॉमेंस देने के लिए उसी तरह के कपड़े पहने होते हैं बस अगथा और सूफी नॉर्मल कपड़ों में होती हैं जिसके बाद सभी बच्चे पफॉम करने लगते हैं जिसमें एक किंग आर्थर का बेटा टेड्रोस भी होता है जो वहाँ पर काफी फेमस है टेड्रोस एक शांदार परफॉमेंस देता है जहां उसको एक बुरे स्कूल का लड़का फाइट के लिए चैलेंज करता है टेड्रोस उसको अपने फादर की सोड से बहुत आसानी से हर देता है फिर वहाँ पर स्कूल का हेड्मास्टर रियान आ जाता है तबी सोफी और एगथा उसको बताते हैं कि वो दोनों गलत स्कूल में आ गए हैं क्या हम वापस घर जा सकते हैं जिस पर हेड्मास्टर कहता है कि अच्छाई और बुराई के स्कूल में गलतियों की कोई गुंजाइश नहीं है जिसके बाद वो उन सभी को शुपकामनाय देकर वहां से चला जाता है अब उसी रात एगथा इस स्कूल से भाग कर सोफी के पास जाने की कोशिश करती है लेकिन तबी वहाँ पर एक एंजल आकर उस पर तीरों से हमला करने लगती है जिससे बचते ह हुए वो शीशा तोड़कर अंदर की ओर भागती है जहां वो देखती है कि उसकी नजरों के सामने उड़ते हुए खुन ने रफैल का रूप ले लिया है और वो एगथा से कहता है कि सोफी से दूर रहुच उसको अपना मकसद हासिल करना है और अब वो मेरी है ये कहकर वो स्कूल बदलवा सके लेकिन हेड मास्टर उनसे मना कर दिता है कि ऐसान नहीं हो सकता पर हाँ अगर तुम दोनों साबित कर सको कि कौन गुट स्कूल में रहने लायक है और कौन नहीं तो शायद मैं तुमारे लिए कुछ कर सकता हूँ इसके लिए तुम्हें एक सच्चे प् पसंद करती हूँ एगथा वो लेटर लेकर टेडरोस के पास पहुंच जाती है जहां उन दोनों में थोड़ी बाते होती हैं जिसके बात एगथा उसको वो लेटर देकर वहां से चली जाती है जिसके बात हम देखते हैं कि गुट स्कूल के सभी बच्चों को टेस्ट के लि हो चुका था और यहां का एक रूल है कि जो भी तीन बार टेस्ट में फेल हो जाएगा वो एक जानवर बन जाएगा और ये उसका आखरी मौका होता है तब है हम देखते हैं कि ग्रेगर के चारो तरफ काले बादा ला जाते हैं जो देखते ही देखते उसको पूरी तरह से घे पर बने टैटू से एक ड्रेगन को बाहर निकालती है ड्रेगन सूफी पर हमला करने लगता है सूफी के पास कोई जादूई पावर ना होने की वजह से वो बस उससे बचने की कोशिश कर रही होती है लेकिन तबी अचानक से वहां पर बहुत सारी मदुमक्या आजाती है ज को देखकर लैसो काफी हैरान रह जाती है वही दूसरी ओर wonderfully सभी बच्चों को एक नदी के पास लेकर जाती है उस नदी में ऐसी मचलिया होती हैं जिन्स छूकर कोई भी विश मांगी जाय तो वो उसी बल में पूरी हो सकती है सभी बच्चें उस नदी की मचलियों से अप मांगती है कि काश हम सबके सब घर जा पाएं तब ही नदी की सारी मचलिया इखटा होकर एक लड़की बन जाती है जो एगता से कहती है कि मैं 100 साल पहले फेल हुई थी और तब से मैं सबके इच्छा पूरी कर रही हूँ तुम वो पहली लड़की हो जिसने मुझे आजात किया मेरे लिए घर मांगा वो लड़की एगता को शुक्रिया कहकर आस्मान में गायब हो जाती है और तब ही एक बहुत बड़ा पक्षी एगता के पास आकर खड़ा हो जाता है सब लोग दर जाते हैं मगर एगता वहीं पर होती है क्योंकि वो समझ जाती है कि ये पक्षी कोई और नहीं बलकि Gregor है, जिसको टेस्ट में फेल होने की वजह से एक जानवर बना दिया गया है, Tedros को लगता है कि वो पक्षी Agatha को मार देगा, इसलिए वो Agatha के पास आकर अपनी जादूई सोट से उस पक्षी को मार डालता है, जिस वजह से Agatha बहुत गुसा हो जाती है, वो गुसे में Tedros को एक पंच मारती है और उस पर बहुत गुसा करती है, क्योंकि उसने Gregor को मार दिया था, Agatha डोवी से कहती है कि क्या यही अच्छाई है, किसी सीधे साथे इनसान को इसलिए मार देना चाहिए, क्योंकि वो तुम्हारी उमीदों पर खराने उतरता, जिस पर टीचर बताती है कि यहां हर कोई किसी खास मकसद के लिए है, और तुम भी यह बहुत जल समझ जाओगी, जिस तरह से तुमने उस लड़की को बचाया, उससे साबित होता है कि तुम वो पहली एक सच्ची राजकुमारी हो, जो एक बहुत लंबे समय बाद आई है, जिसके बाद सोफी और एगथा एक दूसरे से मिलते हैं, जहां सोफी उसको बताती है कि मदुमक्यों ने मेरी जान बचाई, जो कि असल में राफिल था, तब ही वहाँ पर टेड्रोस आ जाता है, और एगथा वहाँ से चली जाती है, क्योंकि वो टेड्रोस से अभी भी उस बात को लेकर गुस्सा है, जब सोफी और टेड्रोस बात कर रहे होते हैं, तब ही वहाँ के गाट्स वेरवुल्फ वहाँ पर आ जाते हैं, वो वेरवुल्फ सोफी को पकड़ कर एक रूम में ले जाकर उसको एक चेर पर बान देते हैं, क्योंकि उसने राजकुमार से बात करने की कोशिश की, उसी रूम में लेसो पहले से मौजूद होती है, जो कि सोफी के बाल काट देती है, और जब सोफी अपने आपको मिरर में देख रही होती है, तब रेफेल मिरर से सोफी को दिखाई देता है, जो सोफी से कहता है कि तुम बहुत स्पेशल हो, मुझ पर भरोसा करो और जो भी तुम्हें चाहिए वो तुम्हें मिल जाएगा वो उसको अपनी बातों में फसा लेता है वहीं दूसरी ओर आज सभी बच्चों की पावर्स को अनलॉक करने के लिए उन सभी को हॉल में घटा किया होता है जहां उनकी टीचर्स लेसो और डोवी उन सभी की फिंगर्स में पिन को चुभा कर उनकी पावर्स को अनलॉक कर देती हैं जिससे उन सभी की फिंगर्स चमकने लगती है तबी वहाँ पर सोफी अपने अलग अंदाज में आती है जिसने अपना लोग पूरी तरह से बदल लिया होता है उसको देखकर सभी बच्चे हैरान हो जाते हैं जिसके बाद वो अपनी पावस अनलॉक करा कर वहां से चली जाती है वो उन लड़कों के साथ अपना गुर्प बनाती है जिन से उसकी बंती नहीं थी उसने ये सब टेडरोस को पाने के लिए क्या होता है ताकि उसको उससे सच्चे प्यार से किस मिल जाए और उसका स्कूल बदल जाए लेकिन उसकी ये हरकते एगता को बिलकुल भी पसंद नहीं आती है वो से काफी समझाती है पर सोफी उल्टा उसी पर गुसा करने लगती है वो कहती है कि ये भी तुमारी गलती है अगर उस रात मैं अकेले आती तो शायद मुझे गुर्प स्कूल मिल जाता लेकिन तुमारी वज़ा से सब बिगड़ गया जिस पर एगता उससे कहती है कि नाराज मत हो मैं टेड्रोस को हासिल करने में तुमारी मदद करूंगी ये सुनकर सोफी अब काफी खुश हो जाती है जिसके बाद एगता उन दोनों को मिलाने के लिए काम पर लग जाती है हाला कि एगता को भी टेड्रोस से प्यार होने लगा था मगर फिर भी वो उन दोनों को मिलवा देती है लेकिन दोनों स्कूल के बच्चों को उनका साथ आना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है इसलिए एक लड़की सोफी से आकर लड़ने लगती है तभी इविल स्कूल के बच्चे सोफी का बचाओ करने के लिए आ गया आते है और दोनों स्कूल के बच्चों में लड़ाई होने लगती है जिसको रोकने के लिए उनके टीचर्स आते हैं और फिर वो सभी उन बच्चों को हेड मास्टर के पास ले जाते हैं जहां सोफी उनको बताती है कि टेड रोस के साथ उसका रिष्टा बन गया है और टेड रोस भी मुझे पसंद करने लगा है जिस पर टीचर्स कहते हैं कि अच्छाई और बुराई में कभी कोई रिष्टा नहीं बन सकता लेकिन तभी हेड मास्टर कहता है कि एक रास्ता है जिसमें तुम दोनों को एक जंगल में एक दूसरी के अपोजेट छोड़ दिया जाएगा तुम्हें जंगल की कठनाईयों को पार करके एक दूसरी को ढूढ़ना होगा फिर सुबह होने से पहले एक साथ उस जंगल से बाहर निकलना होगा अगर तुम ऐसा कर पाए तो तुम्हारे प्यार को सच्चा माना जाएगा इस चुनौती को वो दोनों एकसेप्ट कर लेते हैं फिर उन दोनों को चुनौती के अनुसार जंगल के दोनों कोनों पर छोड़ दिया जाता है। सोफी जब जंगल में आगे भड़ती है तो उसको काटने वाले फूल पकड़ लेते हैं। वो उसको बहुत जगा काटने लगते हैं। वो उनसे बचते हुए एक जगा पर पहुँच जाती है जहां पर स्केर क्रो लगा होता है। लेकिन तभी वो अचानक जिन्दा हो जाता है और सोफी की बीचे पढ़ जाता है। लेकिन तभी बाहर कड़ी एगता उसकी चीक सुन लेती है और अपने जादू से एक कबूतर बनकर अंदर चली जाती है। वो उसको बचा लेती है जिसके बाद वो उसको आगे बढ़ने को कहती है। उसको टेड्रोस मिली गया था लेकिन तभी स्केर क्रो उन दोनों के बीच में आ जाता है और टेड्रोस पर अटैक कर देता है। स्केरक्रों बहुत ताकतवर होता है वो टेड्रोस को मानने लगता है जिस वजह से टेड्रोस की स्वोर्ड भी उसके हां से चुटकर सोफी के पास गिर जाती है जहां जांग layers को बोलती है कि टेड्रोस की मदद करो वरना वो मारा जाएगा इससे तुम्हारा सोफी को ये बोलकर वहां से चला जाता है कि तुम्हारा प्यार जूटा है। तुम अगर चाहती तो मुझको बचा सकती थी। जिसके जाने के बाद सोफी एगधा पर गुस्सा करती है। कि अगर तुम यहां पर नहीं आती तो ये सब नहीं होता। सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है। और वो भी वहाँ से चली जाती है। एगधा को ये सुनकर बहुत बुरा लगता है। इसके बाद हम सूफी को उसके रूम में देखते हैं। जहां रफिल फिर से उसको मिरर में नजार आता है। और वो उससे कहता है कि तुम्हारी दोस ने तुमको धोका दिया है टेड रोस तुम्हारे लायक था ही नहीं अगर तुम उससे मिल जाओ तो मैं तुमको छोड़ कर कभी नहीं जाओंगा बलकि मैं तो तुम्हें अपने पावर्स भी दे दूँगा जिससे तुम बहुत पावफूर हो जाओगी सूफी उसकी बात मान लेती है जिसके बाद रफेल उसको अपना बलड मैजिक देता है वही दूसरी और एगधा सभी टीचर्स के साथ लेसो से मिलने जाती है जहां सभी टीचर्स लेसो पर भढ़कने लगते हैं और कहते हैं कि तुम्हें पहले से पता था कि रफेल यहां पर है और तुमने फिर भी किसी को कुछ नहीं बताया जिस पर लेसो बताती है कि वो सोफी के पीछे इसलिए पढ़ा है क्योंकि वो अच्छाई पर बुराई की जीच जाता है तबी स्कूल हेड मास्टर वहां पर पहुंच जाते हैं और बताते हैं कि सोफी गायब हो चुकी है अगर वो रफेल के साथ मिल गई तो बहुत बुरा होगा और अगर उसका भाई दुबारा जिन्दा हो गया तो वो सब के सब मारे जाएंगी इसलिए अब हमें सबसे पहले सोफी को ढूड़ना होगा लैसो को सोफी लाइबरेरी में मिलती है जहां वो देखती है कि सोफी की शकल बलड माजिक की वजह से बचसूरत होती जा रही थी सोफी उसको बताती है कि रफेल ने उसे बताया है कि उनके गाउं से सालों पहले जो लड़की गायब हुई थी वो लैसो ही थी मगर लैसो रफेल को अपना प्यार साबित नहीं कर पाई इसलिए अब वो रफेल को अपना प्यार साबित करेगी और साथी में इस स्कूल की रानी बनेगी उधर गुट स्कूल में सभी लोग दांस कर रहे होते हैं तब ही वहाँ पर एगथा आती है जिसको टेडरोस मिलता है और कहता है कि तुमने जिस तरह से मेरी जान बचाई उससे मुझे पता चल गया कि तुम ही मेरा सच्चा प्यार हो जिस पर एगथा उससे कहती है कि अभी ये सब बाते करने का समय नहीं है रफेल सोफी को अपने लिए यूस कर रहा है हमें उसको ढूरना होगा उनकी बात चली रही होती है कि तब ही सोफी वहाँ पर आ जाती है जहां सब लोग उसको देखकर डर जाते है क्योंकि बलड माजिक ने उसे पूरी तरह से बसूरत बना दिया होता है सोफी टेडरोस से कहती है कि मैं तुम्हारी पार्टनर हो ना तुम अपना प्रामिस तो नहीं भूले जहां टेडरोस उससे कहता है कि तुमने मुझे धोका दिया इसलिए अब मैं एगथा के साथ हूँ लेकिन एगथा मना करती है कि ऐसा कुछ नहीं है पर सोफी को गुस्सा आ जाता है वो एगथा को जूटा कहती है एगथा सोफी की मदद करने को कहती है मगर सोफी ये कहकर वहां से चली जाती है कि जब तक हम दोनों में से कोई जिन्दा है तब तक हमारी कहानी खत नहीं होगी तब ही वहां पर कुछ लोग आकर टेड्रोस और एगथा को अपने साथ ले जाते हैं जहां वो देखते हैं कि सोफी ने अपने जादू से सभी लोगों को डॉल्स में बदल दिया है टेड्रोस इविल स्कूल पर हमला करने का फैसला करता है लेकिन अगथा उसको मना करती है कि अच्छाई कभी हमला नहीं करती मगर वो उसकी बात नहीं सुनते हैं और इविल स्कूल पर हमला करने चले जाते हैं एगथा भी अपने magic से कबूतर बनकर evil school में पहुँच जाती है वहाँ पर सभी बच्चे dance कर रहे होते हैं वो Sophie से कहती है कि वो सब तुम से डरे हुए हैं तभी Ted Rose और सभी good school के बच्चे वहाँ पर पहुँच जाते हैं कि अच्छाई कभी हमला नहीं करती मतलब ये सब बुरे लोग हुए इसलिए अब अच्छाई बुरी बन गई है और बुराई अच्छी और इसी के साथ सभी इविल बच्चों का रूप बदल जाता है वो सभी अच्छे बन जाते हैं और अच्छे वाले सभी बच्चे बुरे बन जाते हैं उन सभी में लड़ाई होने लगती है सब अपने अपनी जादूई पावर से लड़ रहे होते हैं जिस बीच सोफी एगता को एक रूम में बंद करके वहां से एक बर्ड बन कर सीधा स्कूल हेडमास्टर रियान के पास चली जाती है जहां उसको पता चलता है क हेडमास्टर कोई और नहीं बलकि रफल ही है वो उससे कहता है कि वो हमेशा से अपने सच्चे प्यार की तलाश में था और वो ही सोफी को यहां पर लाया है अपने भाई को मारने के बाद उसने उसकी जगा ले ली थी और अच्छाई के नियम बदल कर उसको अंदर से खोकल करते हैं जिससे रफल में बहुत ज़्यादा पावस आ जाती है और वो उन दोनों स्कूल्स को तबाह करना शुरू कर देता है जिसको देखकर सुफी डर जाती है और कहती है कि मैं बस उन लोगों पर राज करना चाहती हूं ना कि उनको मारना सुफी को भी एहसास हो चुका था कि उसने रफल का साथ देकर कितनी बड़ी गलती कर दी तब ही वहाँ पर आगथा आ जाती है सुफी एगथा से माफी मांगती है तब आगथा रफल से कहती है कि अच्छाए का प्यार पाक होता है और बुराई कभी प्यार करी नहीं सकती क्योंकि बुराई सिर्फ वापस से ठीक होने लगते हैं जिनको देखकर रफल बहुत गुस्सा होता है और तब ही पीचे से आकर टेड्रोस उस पर अटैक करता है मगर वो उसको दूर पटक देता है वो उसको मार नहीं वाला होता है कि तब ही सोफी टेड्रोस की स्वोट को अपने जादू से एगथ पर गिर जाते हैं जिससे वो दूबारा जिन्दा हो जाती है वो दोनों बहुत खुश होती है वही दूसरी ओर हम देखते हैं कि दोनों स्कूल के बच्चे अब आपस में दोस्त बन चुके हैं और साथ में रहने लगे हैं लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं सोफी और एगथा को है जहां पर वो दोनों काफे खुश होती हैं लेकिन कुछ दिनों बाद अब हम देखते हैं कि जंगल में एक पोर्टल खुलता है और उसमें से एक तीर निकलकर सीधा पेड़ में घुश जाता है जिसके बाद उसी पोर्टल से एक चाक को निकलकर उस तीर को चीर देता है और तब ही उस पोर्टल में से टेड्रोस की आवाज आती है कि मुझे तुम्हारी जरूरत है अगथा और इसी के साथ हमारी ये कहानी ही पर खत्म हो जाती है। हम उमीद करते हैं कि इस जादूई स्कूल की दुनिया आपको पसंद आई होगी। आप हमें कमेंट करके ऐसी और भी मुवीज के नेम सजेस्ट कर सकते हैं। बाकि हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको ऐसी अच्छी कहानियों से एंटेटेन करते रहें। फिलहाल तो आज की वीडियो में बस इतना ही। लेकिन अब फिर से जरूर मिलेंगे और वो भी एक और नहीं इंट्रेस्टिंग कहानी के साथ। लेकिन तब तक के लिए धन्यवाद।